क्योंकि भारत मारव जाती की भलाई पर ही भरोसा करता है बागले देश में हिंदों के खिलाब जो आग लगी हुई है उस हिंसा की आग का विरोध अब हिंदुस्तान में वितेश हो गया है दिली से भी प्रदर्शन की तस्वीरे सामने आई हैं जहां लोगों ने हाथों में हिंदुओं पर अत्याचार बंद करों की तक्तिया लेकरके अपना विरोध चताया है इस रिपोर्ट में देखें अलब संख्यक हिंदु आबादी पर हमला हिंदुओं के घरों में आग जनी मंदिरों में तोड़ पोड़ पाँच अगस्त को हुए तख्ता पलट के बाद बंगलादेश में हालाथ आउट ओफ कंड्रोल है शेक हसीना के देश शोड़ने के बाद से ही हिंदु आबादी निशाने पर है दिन रात हिंदुओं के घरों को मंदिरों को निशाना बनाया जा रहा है जबकि उम्मीद जताई जा रही थी कि जब मुहम्मद यूनुस की अगवाई में देश में नई अंत्रिम सरकार बनेगी तो हिंदुओं पर हमलों और प्रदर्शनों में कमी आएगी लेकिन उल्टा हालाथ बत से बत्तर हो गए है पांच अगयसे बांगलादेश में तक्का पलट हुआ और इसके बास से हिंदुओं पर लगतार अत्याचार हो रहे है हिंसा का तो जो शुरू हुआ है वो अभी भी ठंकने का नाव नहीं ले रहा है अपनादे की लगतार हिंदूओं को बंगलादेश में टार्गिट किया ज़ रहा है ना सिर्फ उन पे अत्याचार हो रहा है बलकि उनके घरों को आग के अवाले किया ज़ रहा है इसके अलबा मंदिरों में भी तोलफोर किये जा रहे बंगलादेश में हिंदू पर विरोध की आग भारत में भी लग गई है यहां लोग सड़कों पर उतर कर अपना विरोध जता रही है दिल्ली में भी ऐसी ही तस्वीर देखने को मिली है जहां नारी शक्ती की कारकरताओं ने हाथों में तख्तियां लेकर हिंदू पर अत्या चार बंद करने की आवाज उठाई यहां पे किस तरह से महिलाए भारी संख्या में यहां महिलाए है आगे की तस्वीरे दिखाए तो देखे पूरे मंडी हाउस गोल चकर में पूरे मंडी हाउस गोल चकर में यहां पे देखे कारे करताओं की भीड़ आप देख सकते हैं नारी शक्ती के जिकने भी कारे करता हैं खास तोर पर जो महिलाए हैं वो यहां पे पहुंची भी है अपना विरोध दर्ज कराने के लिए हातों में जंडे भी है मैम लगतार यह विरोध देखने को मिल रहा है कई बार खाली इंडिया ही नहीं बलकि देश के लगलग कोने से आवास भी उठ रही है इतना ही नहीं बांगलादेश में लगतार कम हो रही हिंदू आपादी पर भी प्रदर्शन कर रही महलाओं ने सवाल उठाया 1947 में जो 30 परसन थे आज वो आठ परसन कैसे रह गए है 1947 देखे, 1971 देखे, उसके बाद जब बावरी धाजा टुगार लगा अतार इनको मारा जारा इनके धर्न के करण वो भागर हिंदूस्तान आ रहे हैं इनको रहने का हाग है वना अफगानिस्तान, पाकिस्तान लगबग हिंदू वहीन हो गया है बांगलादेश में हिंदू वहीन होने के कागार पर है वो और शूट स्टाट अप, दो शूट स्टाट अप and listen to their screams बांगलादेश में एक तरफ तो मुहम्मद यूनूस्त शान्ती का पैगाम दे रहे हैं तो दूसरे तरफ हिंदूओं पर जिहादियों के हमले नहीं रुक रहे हैं लगतार हिंदूओं को निशाना बना कर हमले किये जा रहे हैं और पूरब बांगलादेश हिंसा की आग में जलस रहा है जल रहा है बेरो रिपोर्ट रिपाप्लिक भारत और बांगलादेश में होरी हिंसा को लेकर भारत ने प्रदर्शन लगातार जा रही है अब तक हम पहुचा रहा है दिल्ली में भी आज एक ऐसा ही प्रदर्शन दोपहर में किया गया अब बात करेंगे चुनाव शुनाव शुनाव चुनाव का ऐलान हो चुका है जिसके लिए एक चरण में वोटिंग होगी तो उसी के साथ आपको बता दें कि जमु कश्मीर में तीन चरणों में वोटिंग होने वाली है जम्मू कश्मीर के अगर हम बात करें तो तीन चरणों में विधान सभा की ये चुनाओ 18 सितंबर और साथ ही इसके 25 सितंबर को वोटिंग होगी एक अक्टूबर को भी वोटिंग होगी तीसरा चरण होगा चार अक्टूबर को दोनों ही राज्यों के परिणाम सामने आ जाए तो आज प्रेस कॉन्फरेंस की गई थी चुनाओ आयो की तरफ से जिन की तरफ से ये जानकारी दी गई है कि हर्याणा में एक चरण में तो नहीं तीन चरणों में चुनाओ होने वाले हैं जम्मू कश्मीर में ऐने तो आज को दो तो ऌत चिनमक्रणी पैरी कन वहांचारी को चिर्चरण में एक च्चरणीर तरफ सस्कराइबिं। प्रण सिर्च्ट भी रीग परा फिर वीज से तुट करыл में अमसार करवा थेस्मिर थे सथू करत बपा नख दिर रीज चिडेश इम आपंड ज़ गडाशुंव fanta a Are यह बहुत अच्छी बात है एक अक्तुबर को हर्याना की चुनाओ होंगे बहुत अच्छा मोसम होता है लोग बड़ी संख्या में निकल कर आएंगे और जहां तक हमारी पार्टी की बात है हमारी पार्टी पूरी तरह से तयार है हमने बहुत पहले से तयारी शुरू कर दी थी और हमारे कारे करता तो वैसे हर वक्त ही तयार रहते हैं हमारे कारे करता कभी बैरकों में नहीं जाते हमेशा फिल्ड में रहते है और पूरी तरह से चुड़ाओ लड़ड़े के लिए तैयार हैं। आफ इंडिया, होम मिनिस्ट्री, पार्लिमेंट के अंदर एक वादा, पार्लिमेंट के बाहर दूसरा चीज़ होता था। लोगों को लगता था कि आप जोमो किश्मियर में चुनाओ के भी होगा नहीं। और वो मौका अब उनको मिलेगा, अच्छी पार्टी, अच्छे मैनिफेस्टो को और अच्छे नमाइंदू को चुनके बेजें। ताकि हाउस बनने के बाद में हम स्टेट रेस्टोर करने के अपनी लड़ाई जारी रखें। जलिए देर आए दुरुस्त आए, इलेक्शन कमिशन के तरफ से तीन फेजिज में इंतिखावाद के तारीक का एलान हो चुका है और बड़ी जल्दी से जो है ये शेडियूल समाप्त होगा 87-88 के बाद ये पहली मरतबा है कि इतने कम अरसे के अंदर और इतने कम फेजिज में इलेक्शन जो है जो हो कश्मीर में कराए जा रहा है बांगलादेश में हिंदूों पर अत्याचार किया जा रहा है और अत्याचार को लेकर दुनिया भर में आवाज उठ रही है भारत में नुपुर शर्मा हिंदूों की रक्षक कैसे बनी दिखाएंगे आपको राद साथ 58 पर न्यूस का एक्स्ट्रेम